हेलो फ्रेंड, आज मैं लेकर के आ गई हूँ बहुत ही कम समय में बनने वाला बहुत यूनिक रेसिपी। आपको यकीन नहीं होगा कि हाँ इतना कम समय में इतना टेस्टी नाश्ता बनकर के तैयार भी हो सकता है। हाँ फ्रेंड्स, तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। देरी किस बात की। आलू को मैंने यहाँ पे कद्दूकस कर लिया है। मैंने तीन ठो आलू लिया था, उसको मैं कद्दूकस इस तरह से कर ली, देखिए। और इसको पानी में ही मैं रखी थी, नहीं तो बाहर रखती तो ब्लैक ब्लैक हो जाता। यहाँ पे मैं रख दी हूँ गैस पे कढ़ाई, उसमें मैं डाल दूँगी दो बड़े चम्मच तेल और यहाँ पे मैं डालूँगी आधा छोटे चम्मच जीरा। और जीरा एकदम जब चटकने लगेगा उसके बाद मैं डालूँगी चिली फ्लेक्स। यदि आपके पास चिली फ्लेक्स ना हो तो सूखा मिर्च को क्रश करके आप डाल सकते हैं। यदि आपको ज़्यादा तीखा पसंद हो तो ज़्यादा तीखा रख सकते हैं। सफ़ेद तिल दो बड़े चम्मच, इसमें मैं सफ़ेद तिल डालूँगी, इससे इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा, इसीलिए मैं सफ़ेद तिल डाल रही हूँ। यहाँ पर मैंने डाल दिया है आधा छोटी चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च, ये छोटी चम्मच है, यदि बड़ा चम्मच ले सकते हैं तो उसमें आधा चम्मच कीजिएगा। और यहाँ पे एकदम थोड़ा सा हल्दी पाउडर और इसमें मैं डाल दूँगी थोड़ा सा पानी। आप जिस तरह से तीखा रखना चाहते हैं उस तरह से रख सकते हैं। मैं थोड़ा सा डाली हूँ मिर्चा। और यहाँ पे मैंने डाल दिया है थोड़ा सा पानी। और इसमें मैं जो आलू को कद्दूकस करके रखी थी वही डाल दूँगी और इसको अच्छे से मिक्स करूँगी। और इसमें मैं डाल दूँगी स्वाद के अनुसार नमक। और इसको अच्छे से मैं ढक करके बस पाँच मिनट के लिए पका लूँगी। ये कद्दूकस है तो बहुत जल्दी गल जाता है, तो इसको गलने में टाइम नहीं लगता है। देखिए कितना अच्छा से गल चुका है, मैं आपको दिखा रही हूँ। इजीली बहुत जल्दी गल जाता है। और इसमें अभी पानी है तो आप टेंशन ना लीजिए। इसी में मैं डालूँगी एक कटोरी आटा, जो छोटे वाला कटोरी से मैं ली हूँ, एक कटोरी आटा इसमें मैं डाल दूँगी और अच्छे से मिक्स करूँगी। और नमक तो मैं पहले डाल चुकी थी, इसीलिए मैं नमक अभी नहीं डाल रही हूँ, इसीलिए मैं पहले ही डा, डाल दी थी नमक। अभी नमक डालने से क्या होगा कि अच्छे से आटा में या उस आलू में अच्छे से मिक्स नहीं हो पाएगा, इसीलिए मैं पहले ही नमक डाल दी थी। आप भी पहले ही नमक डाल दें।
अब इतना नमक डालें कि हाँ दोनों में बराबर बराबर हो जाए, नहीं तो क्या होगा कि या तो मतलब ज़्यादा हो जाएगा या कम हो जाएगा। और देखिए कितना अच्छा तरह से मिक्स हो चुका है। इसमें मैं बाद में मैं पानी नहीं डाली हूँ, इसको इसी आलू में ही इसको अच्छे से मैं भून लूँगी। बस दो मिनट के लिए इसको अच्छे से भून लूँगी। और देखिए भुनने के बाद ये कितना अच्छा दिख रहा है। और इसको मैं ढक कर के बस पाँच मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ दूँगी। और ठंडा होने के बाद मैंने निकाल लिया है एक कटोरी में और थोड़ा सा हाथ में तेल लगा करके और अच्छे से इसको सेट कर लूँगी। देखिए कितना ये बिल्कुल भी हाथ में नहीं चिपक रहा है, यानी एकदम परफेक्ट डो बन कर के तैयार हुआ है, एकदम आटा की तरह सॉफ्ट है। और इसको मैं एकदम छोटे-छोटे बॉल की तरह बना लूँगी और बहुत इजीली बन जाता है बहुत, और खाने में तो बहुत टेस्टी लगता है। देखिए कितना अच्छा से बन करके तैयार हुआ है। इसी तरह से मैं बना लूँगी, सारे बॉल इसी तरह से बना करके तैयार कर लूँगी। फ्रेंड्स, यदि मेरा ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आटे वाला रेसिपी कैसा बना है। तो इसी तरह से मैं सारे बॉल बना करके तैयार कर ले रही हूँ और देखिए कितना अच्छा से मैं बॉल बना करके तैयार कर ली हूँ। और यहाँ पर मैंने रख दिया गैस पे कढ़ाई, उसमें मैं डाल दी हूँ रिफाइन ऑयल। आप चाहें तो तेल में भी बना सकते हैं। और एकदम गरम हो चुका है, इस पे मैं एक एक करके डालूँगी। और हाँ, इसमें मैं क्या की हूँ कि थोड़ा सा तिल ऊपर से मतलब लगा ली हूँ, गोट कर ली हूँ इसमें। यदि आप चाहें तो कर सकते हैं, नहीं तो स्किप कर सकते हैं, क्योंकि थोड़ा अच्छा दिखेगा। आ, तो इसीलिए मैं लगा ली हूँ, क्योंकि पहले भी मैं दो बड़े चम्मच तिल डाली थी, सफ़ेद तिल, तो डालने की भी कोई ज़रूरत नहीं है, बट मैं डाली हूँ। आप भी चाहे तो डाल सकते हैं। या फिर देखिए कितना अच्छा दिख रहा है ये, दिखने में इतना अच्छा है तो खाने में कितना टेस्टी होगा। और इस बात का ध्यान रखिएगा कि एकदम मीडियम टू लो फ्लेम पर ही इसको पकाना है, क्योंकि अच्छे से अंदर तक अच्छे से पक जाए। और देखिए कितना अच्छा से पक चुका है, एकदम हल्का हल्का ब्राउन हो चुका है। इसी तरह से मुझे रखना है। अब मैं इसको एक एक करके निकाल दूंगी।
फ्रेंड्स, आपको यकीन नहीं होगा कि इतने कम समय में इतना टेस्टी नाश्ता बन कर के तैयार हो सकता है। हाँ, बहुत टेस्टी नाश्ता बस पाँच मिनट में बन कर के तैयार हो सकता है। देखिए, इसी तरह से मैं सारे बैच बना कर के तैयार कर ली, यानी दो बार में मैं सब बना कर के तैयार कर ली हूँ। एक बनाई हूँ बिना तिल गोट किए हुए, एक मैं तिल गोट करके बनाई हूँ। देखिए कितना अच्छा से बन कर के और तैयार हुआ है। तो इसी तरह से आप लोग भी बनाइए, दही के साथ, चटनी के साथ, कोई चीज़ से भी खाइए, बहुत टेस्टी लगता है। और देखिए कितना सॉफ्ट बना है। आपको लग रहा होगा कि ये बहुत मतलब हार्ड हो गया और फिर कुछ, या बहुत सॉफ्ट बना है। एक बार आप अपने बच्चे को बना करके खिला दीजिएगा तो बार बार यही मांगेंगे लोग कि हाँ आप यही बना करके दीजिए। और आपको भी बहुत इजी होगा क्योंकि बहुत कम समय में बन करके तैयार हो जाता है। बस आलू उबालने का भी झंझट नहीं है, बस चटपट बन जाता है और बहुत टेस्टी भी लगता है। पूरा वीडियो वॉच करने के लिए thank you, thank you so much. तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में।